गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज कर रहे हैं हम लोग Class-10 maths nios का चैप्टर 13 Quadrilaterals, और आज हम कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज 13.4। तो पढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है in figure L M and N are three equidistant parallel lines. L, M और एन, ये जो तीन लाइंस आपको दिख रही हैं ये तीनों पैरेलल भी है और एक दूसरे से बराबर की दूरी पर भी है। जैसे ये दोनों और ये दोनों इक्वल डिस्टेंस पर है। फिर कहता है A D P Q and G H, A D P Q and G H are three transversals, ये तीन ट्रांसवर्सल्स हैं। फिर if B C is equals to 2 centimetre, अगर बी सी 2 सेंटीमीटर हो एंड एल एम 2.5 सेंटीमीटर और एल एम ये 2.5 सेंटीमीटर हो and A D is parallel to P Q, A D P Q के पैरेलल हो, तो find M S and M N. आपको एम एस और एम एन ये फाइंड करना है। ओके, तो यहाँ पर हमें ये और ये, ये दो यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ये दो साइड निकालनी है या ये दो सेक्शन, इनकी लेंथ आपको बतानी है एम एस की और एम एन की। तो क्वेश्चन सॉल्व होगा एक थ्योरम से जिसका नाम है इक्वल इंटरसेप्ट थ्योरम। ठीक है, देखिए ये थ्योरम कहती है कि अगर दो या दो से ज़्यादा पैरेलल लाइंस हैं, दो या दो से ज़्यादा पैरेलल लाइंस हैं और उनको एक ट्रांसवर्सल इक्वली इंटरसेप्ट करता है, इंटरसेप्ट कहते हैं इस सेक्शन को, यहाँ से यहाँ तक ये सेक्शन, इसको ए, इसको बी और इसको सी बना लीजिए। इक्वली इंटरसेप्ट करता है मतलब कि ए बी अगर बी सी के बराबर है, ए बी अगर बी सी के बराबर है तो उसी पैरेलल लाइन में जो दूसरा इंटरसेप्ट करेगा ट्रांसवर्सल, यानी ये पूरी तो ट्रांसवर्सल हो गई, इसका ये सेक्शन इंटरसेप्ट हो गया, तो दूसरा ट्रांसवर्सल भी इक्वली इंटरसेप्ट करेगा, ये वो कह रहा है। यानी अगर ये दोनों इक्वल हैं तो ये दोनों भी इक्वल होंगी। ये है इक्वल इंटरसेप्ट थ्योरम। थ्योरम कहती है कि अगर दो या दो से ज़्यादा पैरेलल लाइंस में कोई ट्रांसवर्स इक्वली इंटरसेप्ट करता है तो उसी पैरेलल लाइंस में या उन्हीं पैरेलल लाइंस में कोई दूसरा ट्रांसवर्सल भी इक्वली इंटरसेप्ट करेगा। ओके, ये थ्योरम हमें यहाँ पे अप्लाई करना है। और इसके अलावा एक थ्योरम हमें और अप्लाई करना है यहाँ पे कि अगर दो साइड आमने सामने वाली पैरेलल हो, केवल पैरेलल की बात कर रहा हूँ मैं, यानी किसी क्वाड्रिलेटरल में मतलब चार साइड के फिगर में अगर आमने सामने की साइड पैरेलल हो, यानी ये इसके पैरेलल हो, ये इसके पैरेलल हो, तो वो पैरेललोग्राम बनाते हैं। ओके, अगर किसी क्वाड्रिलेटरल में यानी चार साइड के फिगर में ये साइड और ये साइड ये भी पैरेलल है और ये साइड और ये साइड भी पैरेलल है, तो इनसे बनने वाला जो चार साइड का फिगर होगा वो पैरेललोग्राम होगा। ये दो रूल हमने यहाँ पे लगाने हैं। ओके, तो सबसे पहले हमें ये चाहिए, ये दिख रहा है आपको एम एस, एम एस चाहिए। तो <clears throat> अगर हमें ये पता होता आर एम तो हम एम एस भी बता देते, क्योंकि आप देखिए ये आर एम और एम एस इंटरसेप्ट है पी क्यू के, देख रहे हैं आप, पी क्यू जो ट्रांसवर्सल है उसके इंटरसेप्ट है आर एम और एम एस। तो अगर हमें आर एम पता होता तो हमें एम एस भी पता होता, ठीक है। अब यहाँ पर हमें एल एम तो दिया है, एल एम कितना है 2.5, तो एम एन तो हम बता सकते हैं यहीं पे से। तो सबसे पहले एम एन को ही हम बता देते हैं। फॉर एम एन हम बोलेंगे L M is equals to M N, कैसे, बाय इक्वल इंटरसेप्ट थ्योरम। तो एल एम एम एन के बराबर है, जो कि हो जाएगा कितना, M N is equals to हो जाएगा 2.5। ये तो हमारे पास आ गया। अब हमें चाहिए ये वाला, ये जो एम एस है, एम एस चाहिए हमें। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसको फाइंड करना है तो इसको पहले हम पता कर सकते हैं इस वाले रूल से। ये दिख रहा है आपको बी सी एम आर। सबसे पहले हम ये वाला एक क्वाड्रिलेटरल लेते हैं। In quadrilateral B C M R, B C M R को देखिए, बी आर यानी कि ये वाली साइड, ये पूरी एल का जो हिस्सा है, ये पूरी साइड एल है, ये तो हमें दे रखा था कि ये इसके पैरेलल है और ये इसके पैरेलल है, और उस एल वाली साइड का ही एक हिस्सा है बी आर. हम कहेंगे B R is parallel to C M, ये तो गिवन था। ओके, फिर सी एम इसके पैरेलल ये गिवन था और बी सी आर एम के पैरेलल था, B C is parallel to R M, ये भी गिवन था, याद है आपको। ये दोनों साइड हमें पैरेलल गिवन थी। देखिए ए डी पी क्यू के पैरेलल है, ए डी पी क्यू के पैरेलल है, और ए डी का ही हिस्सा है बी सी और पी क्यू का हिस्सा ही है आर एम, ठीक है। तो हमने कह दिया कि B C is parallel to R M. अब देखिए ये जब इसके दोनों, हमने यहाँ पे पढ़ा था ना कि अगर आमने सामने की दोनों साइड पैरेलल हो तो वो पैरेललोग्राम बना, तो ये इसके पैरेलल है और ये इसके पैरेलल है, तो ये एक पैरेललोग्राम बन गया। तो so that B C M R is a parallelogram. और अगर ये पैरेललोग्राम है तो इसमें बी सी बराबर होगा आर एम के। पैरेललोग्राम का मतलब कि आमने सामने की साइड इक्वल भी हो जाती है फिर, तो बी सी आर एम के बराबर हो जाएगा और B M is equals B R is equals to C M. इसकी ज़रूरत हमें है नहीं, तो हमने केवल इसी की हमें ज़रूरत थी, बी सी बराबर आर एम की, तो हमने यही उठा लिया बस, ठीक है। तो आर एम हमारे पास कितना आ गया, आर एम हमारे पास आ गया टू सेंटीमीटर, क्योंकि बी सी कितना था टू सेंटीमीटर। अब हम वो इक्wi-, ये वाली थ्योरम लगाएंगे, इक्वल इंटरसेप्ट वाली, ये हमें मिल गया, अब हम ये एम एस भी मिल जाएगा। So that R M is equals to M S by equal intercept theorem. तो एम एस कितना हो जाएगा हमारे पास, एम एस हो जाएगा टू सेंटीमीटर। ओके, तो एक हमने यहाँ पे पैरेललोग्राम वाली लगाई और एक हमने यहाँ पे इक्वली इंटरसेप्ट थ्योरम वाली, इक्वली इंटरसेप्ट वाली थ्योरम लगाई। ओके, तो ये हो गया इसका क्वेश्चन नंबर वन Complete. तो अब करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू। पढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है from figure when can you say that A B is equals to B C and X Y is equals to Y Z. आप कब कह सकते हैं कि ए बी बी सी के बराबर होगा और एक्स वाई वाई जेड के बराबर होगा? तो ये हम तब कह सकते हैं जब ये तीनों पैरेलल लाइंस हो और एक दूसरे पर इक्वल डिस्टेंस पर हो। जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में किया था कि तीन पैरेलल लाइंस थी और वो इक्वी डिस्टेंट थी तीनों से, मतलब वो एक दूसरे से बराबर की दूरी पर थी, यानी इससे इसकी दूरी और इससे इसकी दूरी बिल्कुल बराबर है। ओके, तो अगर ऐसा है तो हम कह सकते हैं कि ए बी बी सी के बराबर होगा, और अगर ये दोनों बराबर हैं तो एक्स वाई भी फिर वाई जेड के बराबर होगा। ओके, तो इसको हम जो हमने यहाँ पे ये स्टेटमेंट बताए हैं वही हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। Okay, we can say if L M and N are parallel lines and also equidistant from each other, then AB is equals to BC and XY is equals to YZ by equal intercept theorem.
ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन टू हमारा Complete. अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। पढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है in figure L M is equals to M Z, L M M Z के बराबर है, ये जेड यहाँ पर बना है जो कि ये थ्री सेंटीमीटर, ये थ्री सेंटीमीटर है। ओके, ये यहाँ से यहाँ थ्री सेंटीमीटर है। फिर कहता है find X Y, X Y and X P, ये और ये आपको फाइंड करनी है। फिर and B Z, B Z ये, ये भी आपको फाइंड करनी है। ओके, और गिवन आपको है कि L is parallel to M is parallel to N, L M N ये तीनों पैरेलल है, and P Q is equals to three point two, P Q ये थ्री पॉइंट टू आपको दी है, ये वाली P Q, A B three point five दी है, ए बी ये थ्री पॉइंट फाइव है, एंड वाई जेड थ्री पॉइंट फोर, ये थ्री पॉइंट फोर है, ये यहाँ से यहाँ तक थ्री पॉइंट फोर है। ओके, तो सभी बातें यहाँ पे दे दी हैं, बस आपको कनेक्ट करना है। सबसे पहले उसने क्वेश्चन में बता दिया है कि एल एम जो है वो एम जेड के बराबर है। इसका मतलब अगर ये दोनों बराबर हैं तो जितने भी इंटरसेप्ट और बनेंगे वो सब भी आपस में बराबर होंगे। तो हम कहेंगे हमें फाइंड क्या करना है, पहले देखिए हमें फाइंड करना है X Y, X P and B Z. Okay, अब इनके पेयर उठा लीजिए। देखिए एक्स वाई का पेयर है वाई जेड, तो हम कहेंगे X Y is equals to Y Z is equals to three point four centimetre, ठीक है। और इसके बाद है एक्स पी, तो एक्स पी का पेयर उठा लीजिए, एक्स पी, एक्स पी का पेयर है पी क्यू, एक्स पी बराबर हो जाएगा P Q is equals to three point two centimetre. Okay, उसके बाद है बी जेड, बी जेड हो जाएगा ए बी के बराबर, B Z is equals to A B is equals to three point five centimetre by equal intercept theorem, जो कहती है कि अगर तीन या तीन से ज़्यादा पैरेलल लाइंस में कोई इंटरसेप्ट इक्वल बन रहे हैं, तो हमने देखा कि यहाँ पर ये दोनों इंटरसेप्ट इक्वल बन रहे हैं, देख रहे हैं आपको, एल एम बराबर एल एम बराबर एम जेड ये बन रहा था, यानी ये दो इंटरसेप्ट बिल्कुल बराबर बन रहे थे। ये देखिए, दिख रहा है आपको, एल एम किसके बराबर आ रहा था, एम जेड के। तो अगर दो इंटरसेप्ट बराबर आ रहे हैं तो फिर जितने भी इंटरसेप्ट बनेंगे, चाहे वो कितनी भी पैरेलल लाइंस हो, उन सबके इंटरसेप्ट भी आपस में बराबर होंगे। तो यही बात इक्वल इंटरसेप्ट थ्योरम कहती है और यही हमने यहाँ पे मेंशन किया है। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन थ्री भी Complete और इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी होती है हमारी फिनिश। तो आज के वीडियो में इतना ही करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके आगे के क्वेश्चंस। Thank you.